हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका TINKAL KI RASOI में। तो चलिए आज हम बनाते हैं gobhi ke danthal ki sabji। ये भी बहुत टेस्टी लगती है, गोभी की सब्जी से भी अच्छी लगती है। अगर आप नहीं जानते हैं तो आप पूरी रेसिपी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले मसाला देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमने जीरा और काली मिर्च लिया हुआ है, तीन लाल मिर्च है, ढेर सारा लहसुन है और गरम मसाला लिया हुआ है हमने। सारे मसाले को ना हम पीस लेंगे मिक्सर जार में डालकर। यहाँ पर ना डंठल है जिसे हमने छील कर काट लिया है और थोड़ा सा ना इसे बॉयल कर लिया है हल्का सा। और यहाँ पर हमने मसाले को तैयार कर लिया है। तो चलिए हम बना लेते हैं फटाफट से। कढ़ाई को हमने अच्छी तरह गर्म कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे सरसों का तेल। तेल अच्छी तरह गर्म होने के बाद डाल देंगे जीरा। जीरा को थोड़ी देर भुनने देंगे। आप ना बिना बॉयल किए भी बना सकते हैं इस सब्ज़ी को, ज़रूरी नहीं है कि आप बॉयल करेंगे तभी अच्छा बनेगा, ऐसे भी अच्छा बनता है। फिर हम डंठल को डाल कर ना इसे हम थोड़ी देर भूनेंगे। तो इसमें थोड़ा सा तेल ज़्यादा ही डालिएगा क्योंकि इसे भूनने में थोड़ा सा तेल लगता है। तो हमारा ना डंठल अच्छी तरह भून गया था। तो अब हम इसमें मसाले ऐड कर देंगे जो हमने मसाला तैयार किया हुआ था। हल्दी हमने नहीं उसमें पीसा था तो थोड़ा सा हल्दी डाल देते हैं और स्वाद अनुसार नमक भी डाल देंगे यहीं पर। आप इसमें टमाटर भी ऐड कर सकते हो, लेकिन हमने नहीं डाला, ज़रूरी नहीं है टमाटर डालना। अब इसे ना हम थोड़ी देर मसाले को भून लेंगे। तो गैस को लो फ्लेम पर करके मसाले को अच्छी तरह भून लीजिए। इस सब्ज़ी को ना आप दाल चावल या फिर आप ऐसे भी खाओगे ना तब भी टेस्टी लगता है। हम आपको बताया ही थे कि गोभी की सब्ज़ी से भी अच्छी लगती है खाने में। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा कि आपको सब्ज़ी कैसी लग रही है। तो हमारे मसाले ना कढ़ाई में चिपक रहे हैं और ये अच्छी तरह भून भी गए हैं। तो अब इसमें हम डाल देंगे पानी। तो पानी आप अपने अनुसार डालिएगा। अगर आपको थोड़ा सा ग्रेवी वाली चाहिए तो आप थोड़ा सा पानी ज़्यादा ऐड कर सकते हो। हमें सूखा बनाना है इसलिए हम ना इसमें थोड़ा सा कम ही पानी डालेंगे। और हमारा डंठल भी अच्छी तरह बॉयल हो गया था इसीलिए हम इसे ज़्यादा पानी में नहीं पकाएंगे। तो आप देख सकते हो कि मैंने पानी डाल दिया है। अब इसे हम थोड़ी देर पका लेते हैं। तो दोबारा हमने ढककर थोड़ी देर और पकाया क्योंकि उस टाइम अभी अच्छी तरह नहीं हुआ था। अब हमारा ना सूखा सब्जी बनकर तैयार हो गया है, आप देख सकते हो। और दिखने में कितना बढ़िया लग रहा है ना। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और हमें बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा हमारे कहने से। तो उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की रेसिपी अच्छी लगी हो। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक ले बाय।